Hello everyone, welcome to new video. आज के इस वीडियो में हम लोग युगपत समीकरण हल करना सीखेंगे। तो युगपत समीकरण में क्या होता है, आपके दो समीकरण दिए होते हैं और इसमें क्या होता है, दो अलग अलग चर भी दिए रहते हैं। बातें समझ में आ गई? तो ऐसे समीकरण सॉल्व करने के आपके तरीके होते हैं, जिनको हम आज की इस वीडियो में दो तरीका बताएंगे। पहला आपका pratisthapan vidhi से, दूसरा आपका vilopan vidhi से। हर एक स्टेप को आप आराम से समझिएगा, कॉपी किताब लेकर बैठिएगा, हर एक चीज़ जितना भी समझाया जाएगा उसे कॉपी पर नोट करते हुए चलेगा, तभी आपको समझ में आएगा। जैसे ये देखिए आपका पहला सवाल है, x प्लस वाई बराबर चौदह, x माइनस वाई बराबर चार लिखा हुआ है। बोलेगा इस समीकरण को आप pratisthapan vidhi से सॉल्व कीजिए। तो जो अभी मैं सवाल बता रहा हूँ ये pratisthapan vidhi से बता रहा हूँ कि किस तरह से सॉल्व होगा। ये देखिए x प्लस वाई बराबर चौदह, ये आपका पहला समीकरण हो गया। इसके बाद x माइनस वाई बराबर चार, ये आपका क्या हो गया, दूसरा समीकरण हो गया। जब भी बोलेगा कि इन समीकरणों को pratisthapan vidhi से सॉल्व करिए, तो pratisthapan vidhi में करना क्या पड़ता है, जो आपका पहला वाला समीकरण है x प्लस वाई बराबर चौदह, तो इसमें हम क्या करेंगे, x का मान निकाल लेंगे। X का मान निकालने के बाद हम क्या करेंगे, जो दूसरा वाला समीकरण है उसमें जहां पर x है उसकी जहां पर हम x का मान रखेंगे तो हमारा कैलकुलेशन सॉल्व होने लगेगा। कैसे, जरा चीज को समझना। अभी मैं आपको सिर्फ एक ही चीज को समझा रहा हूं जिससे आप चीजों को अच्छे से समझ सको। जब आप इस चीज को सीख जाओगे इसके बाद मैं एक नई चीज बताऊंगा, समझ रहे हो कि नहीं, ध्यान से समझना। pratisthapan vidhi में हम क्या कर रहे हैं, x का मान निकालेंगे तो x प्लस वाई बराबर चौदह है तो x बराबर कितना हो जाएगा, x बराबर चौदह है तो चौदह लिखो। अब ये जो प्लस वाई है बराबर के इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस वाई हो जाएगा। ये देखिए x बराबर चौदह माइनस वाई आ चुका है, ये आपका क्या कहलाता है, तीसरा समीकरण कहलाता है। अब हमारा x का मान कितना आया है, चौदह माइनस वाई आया है। जहां जो आपका दूसरा वाला समीकरण है उसमें जहां पर x है, x की जहां पर हम क्या लिखेंगे, चौदह माइनस वाई लिखेंगे। तो x की जहां पर हम लोग क्या लिखते हैं, चौदह माइनस वाई लिख देते हैं। इसके बाद माइनस वाई है तो माइनस वाई लिख लेते हैं, बराबर कितना है, चार है तो बराबर हम लोग चार इस तरह से लिखेंगे। अब इस चीज़ को जरा सॉल्व करो, चौदह माइनस वाई माइनस वाई है तो माइनस वाई माइनस वाई कितना हो जाएगा, चौदह माइनस कितना हो जाएगा, टू वाई हो जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होगा तो एक वाई और एक वाई जुड़ेगा टू वाई हो जाएगा। और जब दोनों चिन्ह माइनस के हैं तो यहाँ पे माइनस का ही चिन्ह रहेगा, बराबर कितना है, चार है तो चार लिखिएगा। अब यहाँ पर देखिए चौदह इधर क्या है, इधर आपका प्लस में, बराबर किधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस टू वाई बराबर कितना हो जाएगा, चार माइनस चौदह हो जाएगा। अब इसे जरा सॉल्व करोगे, यहाँ पर देखिए माइनस टू वाई बराबर कितना है, चार माइनस चौदह है।
अगर हम ये चौदह में से चार घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, y बराबर आपका कितना आ जाएगा, चौदह में से चार घटाओगे आपका दस आ जाएगा। तो जिस भी चिन्ह के सामने वाली संख्या बड़ी होती है उसका चिन्ह लगेगा, माइनस का चिन्ह लगेगा। ये देखिए माइनस टू जो है y के साथ गुणे में है, अगर इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, बटे में हो जाएगा। तो यहाँ पर माइनस आप टू लिखिएगा। मैंने आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ बताई थी, जब ऊपर भी माइनस का हो चिन्ह हो, नीचे भी माइनस का चिन्ह हो, तो दोनों क्या हो जाते हैं, प्लस में हो जाते हैं। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, प्लस में हो जाएंगे। दो से दस को काटो, दो पंचे कितना हो जाएगा दस, ऊपर कितना आ चुका है पाँच, तो y बराबर कितना आ चुका है पाँच। Y का मान आपने निकाल लिया है, कितना आया है, पाँच आया है। और जो यहाँ पर x का मान था ये एग्जैक्ट मान नहीं पता चल रहा है कि तीन है कि पाँच है कि छः है, क्योंकि इसमें देखिए एक चर भी लिखा हुआ है। हमें क्या करना है, y का मान जब हमने निकाल लिया तो x का मान हम आराम से निकाल लेंगे। चाहे तो आप पहले वाले समीकरण में रख दो, चाहे दूसरे वाले में रख दो, चाहे तीसरे वाले में रख दो। तो चलिए हम तीसरे वाले में रख देते हैं। तो हमारा x का मान कितना आएगा, x बराबर हमारा कितना है, x बराबर चौदह माइनस कितना है, y का मान हमारा पाँच है, तो y की जहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, पाँच लिख देंगे। तो x बराबर कितना आ जाएगा, चौदह में से अगर आप पाँच घटा लोगे तो कितना आ जाएगा, नौ आ जाएगा। X बराबर नौ आ चुका है और y बराबर आपका कितना आ चुका है, y बराबर आपका पाँच आ चुका है। ये आपका क्या होगा, इस समीकरण का आंसर होगा। बातें समझ में आ गई। जब भी ऐसा समीकरण दे जिसको आपको बोले कि प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करिए, तो इसमें क्या होता है, पहले वाले समीकरण में से ध्यान से समझिएगा, जो मैं कह रहा था कि नई चीज़ बताऊंगा उसको मैंने पहले इसलिए नहीं बताया जिससे आप कंफ्यूज ना हो। यहाँ पर देखिए प्रतिस्थापन विधि में क्या होता है, जो आपका पहला वाला समीकरण है उसमें या तो हम पहले या तो हम यक्स का मान निकालें, यक्स का मान निकाल कर हम क्या करेंगे, दूसरे वाले समीकरण में जहां पर यक्स है उसकी जहां पर वो मान रख देंगे, इसी को क्या, इसीलिए कहते हैं प्रतिस्थापन विधि। बातें समझ में आ गई कि नहीं। हमने यक्स का मान निकालकर दूसरे वाले समीकरण में प्रतिस्थापित कर दिया, तो जब दूसरे वाले समीकरण में रखोगे तो हमारा y का मान निकल आएगा। जब y का मान निकल आएगा तो चाहे आप तीसरे वाले में रखिए, जो आपका तीसरा समीकरण आया था उससे आप x का मान निकाल सकते हो, चाहे आप इसमें रखो तो भी आप x का मान निकाल लोगे। बातें समझ में आई। चलिए अब हम अगला प्रश्न सॉल्व करते हैं। ये भी क्या है, प्रतिस्थापन विधि से है। तो प्रतिस्थापन विधि में अभी मैंने जो पहला टाइप का प्रश्न कराया उस टाइप का प्रश्न अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप आराम से कर लोगे। अब मैं आपको दूसरा टाइप का प्रश्न कराता हूं, उसी से संबंधित है। यहाँ पर देखिए थ्री एक्स माइनस वाई बराबर कितना है, तीन है। ये आपका क्या है, आपका पहला समीकरण है। इसके बाद nine x minus three y बराबर नौ है, ये आपका क्या है, दूसरा समीकरण है। हमें करना क्या है, जो हमारा पहला वाला समीकरण है उसमें हम यक्स का मान निकाल लेंगे। तो हमारा पहला समीकरण क्या है, इसको देखिए स्टेप वाइज इस तरह से लिखते हैं। जैसे दूसरा सवाल मैं एकदम आपको बेसिक से बताने वाला, यहाँ पर थ्री एक्स है तो थ्री एक्स लिखना, कितना थ्री एक्स, इसके बाद माइनस वाई है बराबर कितना है, तीन है। अब हमें x का मान निकालना है तो थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा, थ्री प्लस कितना हो जाएगा, माइनस वाई इधर आएगा तो प्लस वाई हो जाएगा। अब तीन जो है इधर क्या है, गुणे में, इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, बटे में हो जाएगा। तो यक्स बराबर कितना आ जाएगा, थ्री प्लस वाई बाई कितना आएगा, थ्री आएगा। बातें आपको अच्छे से समझ में आ रही होंगी। यहाँ पर यक्स का मान हमारा थ्री प्लस वाई बाई कितना आ चुका है, थ्री आ चुका है। यह हमारा क्या कहलाएगा, तीसरा समीकरण कहलाएगा। अब हमें करना क्या है, ये जो दूसरा वाला समीकरण है इसमें जहाँ पर यक्स है, यक्स की, यक्स की जहाँ पर मैं three plus y by three लिखूंगा। ध्यान से समझिएगा, नाइन है तो यहाँ पर मैं नाइन लिखता हूँ। इसके बाद यक्स की जहाँ पर हमें three plus y by three लिखना है तो यहाँ पर मैं लिखूंगा थ्री प्लस वाई बाई क्या लिखूंगा, थ्री लिखूंगा। अब चीज़ को ध्यान से समझो, आगे माइनस थ्री वाई है तो माइनस मैं थ्री वाई लिखूंगा, इसके बाद बराबर नौ है तो बराबर नौ लिखता हूँ। अब इसे कैसे सॉल्व करोगे, ध्यान से समझना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। इधर देखिए थ्री प्लस वाई बाई कितना है, थ्री है, और आगे क्या है, नौ जो है, नौ इसके साथ क्या है, गुणे में है, तो तीन से आप नौ को काट सकते हो, तो कितना हो जाएगा, तीन एक के तीन, तीन त्रिका कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। यहाँ तक सभी को समझ में आया। अब हम ब्रैकेट को दूर कर लेंगे, तीन त्रिका कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। इसके बाद तीन का गुणा वाई के साथ करोगे तो कितना हो जाएगा, थ्री वाई हो जाएगा, माइनस कितना है, थ्री वाई है, बराबर कितना है, नौ। तो थ्री वाई से क्या हो जाएगा, थ्री वाई कट जाएगा, क्योंकि ये प्लस थ्री वाई है, ये माइनस थ्री वाई है। इधर कितना बच रहा है, नौ बच रहा है, और इधर भी कितना नौ बच रहा है। तो यहाँ पर देखिए y का मान निकला ही नहीं, ना तो यहाँ पर x का ही मान निकला। तो जब भी ऐसा कंडीशन आपके सामने आ जाएगा, यहीं तक कर कर छोड़ दीजिएगा और यहाँ पर लिख दीजिएगा इसके अनंत हल होंगे। बातें समझ में आई, यानी इसके अनंत मान निकलेंगे। चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न करते हैं। जब भी ऐसा कंडीशन आपके सामने आएगा, इसीलिए मैं ऐसे प्रश्नों को रखा हूं जिससे आप हर एक चीज़ को अच्छे से समझ सको, वरना अगर आप कभी ऐसे प्रश्न आपके सामने आता हो, आप अगर सॉल्व करते तो आपका दिमाग गायब हो जाता, क्योंकि आप ऐसे प्रश्न किए ही नहीं रहते हो। चलिए अगला टाइप का प्रश्न कराते हैं। अगला टाइप का प्रश्न काफ़ी बेहतरीन है, इन टाइप के प्रश्नों को सीखिएगा। यहाँ पर देखिए root two x plus root three y बराबर जीरो है। यहाँ पर देखिए root three x minus root eight y बराबर कितना है, जीरो है। यहाँ पर इस समीकरण को कैसे सॉल्व किया जाएगा, अगर बोलेगा कि pratisthapan vidhi से सॉल्व करो, अभी मैं vilopan vidhi से भी आपको सिखाऊंगा। यहाँ पर हम पहले क्या करेंगे, जो हमारा पहला वाला समीकरण है उसमें से हम क्या रूट टू एक्स का मान निकाल लेंगे। यहाँ पर हम प्रश्न को लिखते हैं रूट टू एक्स प्लस यहाँ पर कितना है रूट थ्री वाई बराबर कितना है शून्य है। अब यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, रूट टू ये रूट टू एक्स का मतलब जानते हो, रूट टू इंटू एक्स होता है। अब ये प्लस रूट थ्री वाई बराबर के इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस रूट थ्री वाई हो जाएगा। चीज़ें समझ में आ रही हैं। अब रूट टू है वो एक्स के साथ गुणे में है, बराबर किधर में आएगा तो बटे में हो जाएगा। तो यक्स बराबर आपका कितना आ जाएगा, माइनस रूट थ्री वाई बटे में कितना आ जाएगा, रूट टू आपका आ जाएगा। चीज़ें समझ में आ रही होंगी, हर एक चीज़ मैंने काफ़ी अच्छे से समझा रहा हूँ। यक्स का मान ये निकला हुआ है और ये आपका क्या कहलाएगा, आपका तीसरा समीकरण कहलाता है। यह आपका पहला समीकरण कहलाता है, यह आपका दूसरा समीकरण कहलाता है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा दूसरा वाला समीकरण है उसमें यक्स की जहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, माइनस रूट थ्री वाई बटे रूट टू। चीज को समझना, यहाँ पर दूसरा समीकरण लिखते हैं root three x minus root कितना है आपका एट वाई बराबर कितना है शून्य है। यहाँ पर रूट थ्री है तो रूट थ्री इस तरह से लिखो। यक्स की जहाँ पर हमें क्या लिखना है, माइनस रूट थ्री वाई, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ माइनस रूट थ्री वाई बटे में यहाँ पर क्या है आपका रूट आपका टू है, ब्रैकेट बंद, यहाँ पर माइनस आगे कितना है रूट एट वाई है बराबर कितना इधर शून्य है। इस चीज को सॉल्व करो, रूट थ्री का गुणा रूट थ्री के साथ कर लो। जब भी रूट के अंतर्गत सेम संख्या होती है और उनका आपस में गुणा होता है तो रूट क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो ऊपर आपका माइनस थ्री बटे कितना, नीचे आपका रूट टू बचेगा। यहाँ पर देखिए आपका y है तो यहाँ पर, यहाँ पर y है तो माइनस थ्री वाई लिख लीजिएगा। इसके बाद ब्रैकेट आपका खत्म हो चुका है, आगे आपका माइनस कितना है रूट एट वाई बराबर आपका कितना है शून्य है। अब यहाँ पर देखिए रूट बटे में क्या है रूट टू है, ये भिन्न का घटाव की तरह बनेगा, इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो बटे एक लिखना। एक का गुणा माइनस थ्री वाई के साथ करोगे कोई परिवर्तन नहीं, माइनस थ्री वाई ही रहेगा। रूट टू का गुणा रूट एट के साथ करोगे, क्योंकि हमें हर को क्या करना है बराबर करना है, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन का सहारा लेंगे। रूट टू का गुणा रूट एट के साथ करोगे तो रूट कितना हो जाएगा आपका सोलह हो जाएगा, और रूट सोलह का मान कितना होता है चार होता है। यानी जब मैं रूट टू का गुणा रूट एट के साथ करूंगा रूट सोलह आएगा, और रूट सोलह का मान कितना होता है चार होता है, सभी को पता है। इसके हम फोर इंटू फोर कर देंगे, जब रूट के अंतर्गत दो सेम संख्या होती है रूट से बाहर आ जाती है, यही इसका मान होता है। तो रूट यहाँ पर मैं root two into root eight करूंगा तो इसका मान कितना आ चुका है रूट सोलह, और रूट सोलह का मान कितना होता है चार, तो यहाँ पर माइनस कितना आ जाएगा फोर वाई आ जाएगा। अब बटे में यहाँ पर देखिए बटे में रूट टू इंटू वन करेंगे तो कितना रूट टू ही रहेगा, और इधर बराबर कितना है शून्य है तो शून्य लिखेंगे। अब अगर इधर बटे में रूट टू है, अगर मैं बराबर के इधर में लाऊंगा तो रूट टू इंटू शून्य हो जाएगा, तो रूट टू इंटू शून्य का मतलब शून्य हो जाएगा। तो अब यहाँ पर चीज को समझिएगा ध्यान से, जब इसका गुणा इसके साथ हो जाएगा तो खत्म हो जाएगा, तो बचेगा क्या माइनस थ्री वाई और माइनस फोर वाई, तो ये क्या हो जाएंगे दोनों जुड़ जाएंगे, तो चार तीन कितना हो जाएगा माइनस सात वाई हो जाएगा। कितना? माइनस सात वाई। माइनस सात वाई बराबर कितना आएगा? शून्य आएगा। तो y बराबर आपका कितना आएगा? Y बराबर शून्य बटे कितना आ जाएगा? माइनस सेवन आ जाएगा, क्योंकि माइनस सात वाई के साथ गुणे में इधर आएगा तो बटे में हो जाएगा। तो y का मान कितना निकल कर आएगा? सात में शून्य में अगर किसी भी संख्या से भाग दोगे तो उसका मान शून्य ही आता है। तो y का मान कितना आ चुका है? शून्य आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा तीसरा वाला समीकरण था या उसमें रखो या दूसरे में रखो, आपका x का मान भी पता चल जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर रखता हूँ, ध्यान से समझिएगा, इन इसको मैं थोड़ा ऊपर कर देता हूँ जिससे चीज़ें अच्छे से समझ आई जा सकें। यहाँ पर देखिए आपका यक्स, ये आपका तीसरा समीकरण है, y का मान कितना शून्य आया है। तो हम क्या करते हैं, तीसरे वाले समीकरण में रखते हैं, यक्स बराबर कितना हो जाएगा, यक्स बराबर कितना हो जाएगा, <laughs> यक्स बराबर हो जाएगा रूट थ्री है, माइनस रूट थ्री है, माइनस रूट थ्री लिखो, y का मान कितना आया है शून्य, इंटू कितना, y की जगह पर शून्य लिखो, बटे में कितना है रूट टू है, इसके बाद आपका कुछ भी नहीं है। तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, जब रूट थ्री का गुणा शून्य के साथ करोगे तो कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, और शून्य बटे कितना आ जाएगा, रूट टू आ जाएगा। अब शून्य में किसी भी संख्या से भाग दो कि कितना आएगा, उसका मान शून्य ही आएगा। तो यक्स का भी मान कितना आ चुका है, शून्य। तो जब भी ऐसे समीकरण आएंगे आप याद रखे रहिएगा, इसी तरह से हल कीजिएगा। बातें समझ में आई कि नहीं? जब आप थोड़े कठिन प्रश्नों को सॉल्व करना सीखे रहोगे तभी आप ऐसे प्रश्नों को कर पाओगे। तो मैं बहुत ही आराम से आपको सिखा रहा हूँ, आपको समझ में भी आ रहा होगा। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न हमारा देखिए चौथा है। ये देखिए काफ़ी बढ़िया ये भी प्रश्न है। जब भी इस तरह के प्रश्न आएंगे तो आप उनको कैसे सॉल्व करोगे। ये तो देखिए भिन्न का घटाव है, ये भिन्न का जोड़ की तरह है। दो समीकरण आपके हैं, ये पहला वाला समीकरण हो गया, इसके बाद नीचे वाला आपका दूसरा वाला समीकरण हो गया। अब ऐसे समीकरण हल करना काफी इजी है। कैसे, जरा चीज को समझो। यहाँ पर मैं ये जो आपका पहला वाला समीकरण है इसका हर बराबर नहीं है, तो तीन का गुणा थ्री एक्स के साथ करोगे, तीन त्रिका कितना हो जाएगा, नौ एक्स हो जाएगा। दो का गुणा पाँच में करोगे, दो पंचे कितना हो जाएगा, दस वाई हो जाएगा। इसके बाद हम हर बराबर कर लेंगे, तीन का गुणा दो में करेंगे, तीन दूना कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। इधर बराबर कितना है आपका, माइनस टू है, कितना है, माइनस टू है। अब इसी चीज को अगर आप सॉल्व करना चाहो, इधर देखिए बटे में छः है, बराबर की इधर में लाएंगे तो क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा। तो छः का गुणा माइनस दो के साथ करेंगे तो माइनस कितना हो जाएगा आपका, माइनस बारह हो जाएगा। अब इस चीज को मैं रफ कर देता हूं क्योंकि मैंने आपको समझा दिया। अब यहाँ पर हम दूसरा वाला समीकरण सेम इसी तरह से बना लेंगे। दो का गुणा यक्स के साथ करेंगे कितना होगा, टू एक्स होगा, और तीन का गुणा y के साथ करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, प्लस थ्री वाई हो जाएगा। इसके बाद आपका तीन का गुणा दो में करोगे, तीन दूना कितना होगा, छः होगा, और बराबर इधर कितना है, तेरह बटे छः है, कितना है, तेरह बटे छः है। अब एक चीज जरा ध्यान से समझो, ये जो बटे में छः है अगर बराबर के इधर में आएगा तो क्या हो जाएगा, गुणे में छः हो जाएगा, क्या हो जाएगा, अगर मैं इस चीज़ को बराबर के इधर लाऊं तो गुणे कितना होगा, छः होगा, तो छः से छः क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो बचेगा क्या, तेरह बचेगा। कितना बचेगा, तेरह। सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। तो दूसरा वाला भी समीकरण बन चुका है, बराबर कितना, तेरह। अब हम क्या करेंगे, पहले वाले समीकरण में से या तो x का मान निकाल लो या तो y का मान निकाल लो, किसी भी एक का मान निकाल लो। चलिए हम x का मान निकालते हैं। तो यहाँ पर देखिए nine x minus ten y बराबर कितना है, यहाँ पर मैं लिखता हूँ नाइन एक्स माइनस आपका कितना है टेन वाई और बराबर आपका कितना है माइनस बारह है। अब इस चीज़ को हम लोग सॉल्व करते हैं। यहाँ पर कितना हो जाएगा, नाइन एक्स बराबर कितना हो जाएगा माइनस बारह प्लस आपका कितना हो जाएगा, ये इधर आएगा तो टेन वाई हो जाएगा, यही हो जाएगा। यक्स बराबर आपका कितना होगा माइनस बारह प्लस आपका कितना है टेन वाई और बटे में कितना हो जाएगा, बटे में नौ इधर गुणे में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, नौ हो जाएगा। जान इतनी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गई। यक्स का मान इतना निकल कर आ चुका है। ये आपका क्या कहलाता है, आपका तीसरा वाला समीकरण कहलाता है। अब हम आराम से जहाँ पर दूसरे वाले समीकरण में यक्स है उसकी जहाँ पर ये सारी चीज़ें लिख देंगे तो आराम से आपका किसका मान निकल आएगा, y का मान निकल जाएगा। यहाँ पर मैं रखता हूँ चीज़ को ध्यान से समझना। यहाँ पर जब रखेंगे, यहाँ पर टू एक्स है तो टू इंटू कितना हो जाएगा, टू इंटू यक्स की जहाँ पर हमें ये सारी चीज़ें लिखना है तो आपका कितना है माइनस बारह है तो माइनस बारह लिखो, प्लस आपका कितना है टेन वाई है तो टेन वाई लिखो, और बटे में आपका कितना है नौ है तो नौ लिख लो। अब आप इसे सॉल्व करना, आगे देखिए आपका कितना है प्लस थ्री वाई बराबर तेरह है। इस चीज़ को मैं थोड़ा इधर कर देता हूँ, उधर जगह कम है। यहाँ पर जब आप इस चीज़ को लिखोगे तो आपका प्लस कितना है आपका थ्री वाई और बराबर आपका कितना है तेरह है। बातें समझ में आ रही है। अब चाहे तो आप ब्रैकेट को दूर कर सकते हैं, दो का गुणा बारह के साथ करोगे बारह दूना कितना हो जाएगा माइनस चौबीस हो जाएगा, दो का गुणा दस के साथ करोगे दस दूना कितना हो जाएगा बीस वाई हो जाएगा, और बटे में कितना है नौ है तो बटे में नौ लिख लो। अब इधर प्लस कितना है आपका थ्री वाई है और बराबर कितना है तेरह है, बटे में कुछ भी नहीं है तो बटे में आप क्या करो एक लिख लो। बातें समझ में आ गई कि नहीं। इसी तरह से आपको सॉल्व करना है। जिन भी जिन भी बच्चों को अगर ये काफ़ी बड़ा लग रहा है तो ये लंबा सॉल्व होता है। बातें समझ में आई कि नहीं। इसमें एक समीकरण नहीं, इसमें दो समीकरण है, इसीलिए इसे युगपत समीकरण कहा जाता है। अब हम क्या करेंगे, एक का गुणा इसके साथ करेंगे तो माइनस कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर प्लस कितना हो जाएगा बीस वाई हो जाएगा। नौ का गुणा हम आपका किसके साथ करेंगे प्लस थ्री वाई के साथ करेंगे, प्लस कितना हो जाएगा नौ त्रिक कितना हो जाएगा सत्ताईस वाई हो जाएगा, और बटे में आपका क्या होगा नौ एक के कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा। अब बराबर इधर कितना है तेरह है तो बराबर तेरह लिख लो। अब यहाँ पर नौ जो है इधर बटे में इधर आएगा आ जाएगा तो क्या हो जाएगा तेरह के साथ गुणे में हो जाएगा।
तेरह नवैया कितना होता है, एक सौ सत्रह होता है। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट क्या लिख लेता हूँ, एक सौ सत्रह लिख देता हूँ। अब इसे जरा सॉल्व करो, माइनस चौबीस प्लस बीस और प्लस सत्ताईस कितना हो जाएगा, बीस बीस चालीस सात कितना हो जाएगा, प्लस आपका सैंतालीस वाई हो जाएगा, बराबर कितना एक सौ सत्रह हो जाएगा। अब यहाँ पर माइनस चौबीस इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो सैंतालीस वाई बराबर कितना आ जाएगा, एक सौ सत्रह में चौबीस जोड़ो तो सात चार कितना होता है, ग्यारह के एक हासिल आपका एक बन जाएगा, दो एक तीन एक कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर कितना बचेगा आपका, एक बचेगा, यानी एक सौ इकतालीस। तो y बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ इकतालीस बटे कितना, सैंतालीस हो जाएगा। अब सैंतालीस से इसे तीन बार में क्या काट सकते हो, सैंतालीस तीन एक सौ इकतालीस होता है। तो y का मान कितना निकल कर आ चुका है, y का मान तीन निकल कर आ चुका है। अब आपको करना क्या है, जो आपका तीसरा वाला समीकरण था या चौथा वाला समीकरण, उसमें रखकर आप आराम से x का मान निकाल सकते हो। Y का मान तीन आ चुका है, मैं रख कर आपको बताता हूँ किस तरह से निकाला जाएगा। यह आपका क्या था, आपका ये आपका तीसरा वाला समीकरण था, ये आपका क्या तीसरा वाला समीकरण था, और ये वाला आपका चौथा समीकरण था। चलिए हम एक में रख देते हैं। जैसे हम देखें ये छोटी छोटी संख्याएं इसी में रख देते हैं। Y का मान तीन आया हुआ है तो टू एक्स है तो यहाँ पर टू एक्स लिखिए, प्लस थ्री इंटू कितना हो जाएगा, y की जहाँ पर थ्री लिखेंगे बराबर कितना तेरह आ चुका है, क्योंकि y का मान तेरह निकाले थे। तो टू एक्स यहाँ पर प्लस कितना हो जाएगा, तीन त्रिक का कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, और नौ इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो तेरह में से हम नौ क्या करेंगे, घटा देंगे, तो कितना आ जाएगा हमारा, नौ चार कितना होता है, तेरह होता है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। बातें समझ में आई, बराबर हमारा कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। तो यह दो से चार काट देंगे, दो के दो, दो दूना चार, यक्स बराबर कितना आ चुका है दो, और वाई बराबर हमारा कितना आ चुका है तीन। इस तरह से हम pratisthapan vidhi से समीकरण को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। अगर जित इतने देर तक जितना भी बच्चा बना रहा होगा उसको हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आ रहा होगा। जितने बच्चों को बहुत ज़्यादा कठिन लग रहा होगा उनको नहीं समझ में आएगा। जित यहाँ पर इतने आराम से आपको समझाया जा रहा है। अगर आप कहीं पर भी पढ़ते तो बहुत फर्राटेदार आपको बताया जाता, पीछे वालों या आगे वालों को समझ में आता उससे मतलब नहीं है, कोर्स कंप्लीट होना चाहिए। बातें समझ आई? तो ध्यान से पढ़िएगा अगर आपको पढ़ाया जा रहा है। इसीलिए मैं बोला रफ कॉपी ले लोगे तो बहुत ही सुविधा होगा। अब मैं vilopan vidhi से उन्हीं प्रश्नों को बताने जा रहा हूँ। vilopan vidhi में क्या होता है, बहुत ही ईजी होता है, बच्चों के दिमाग में भी रहता है कब नीचे पर, जहाँ पर माइनस रहता है वहाँ पे प्लस, जहाँ पे प्लस रहता है वहाँ पे माइनस, कब ये सारी चीज़ें लगाई जाती हैं, उस सारी चीज़ों को मैं बताऊंगा। इसमें क्या होता है, ये pratisthapan vidhi से काफ़ी अच्छी विधि है। अब इसमें क्या होता है, ज़्यादा लंबा नहीं सॉल्व करना पड़ता है। pratisthapan vidhi में बहुत लंबा आपको सॉल्व करना पड़ता है। यहाँ पर क्या होता है, जैसे आपका क्या है, आपका पहला समीकरण है या आपका क्या है दूसरा समीकरण है। इसमें हम क्या करते हैं, अगर यहाँ पर जैसे x है, यहाँ पे भी x है, ये प्लस वाई है, ये माइनस वाई है, इसमें जो आपके जो आपके चर होते हैं, चर जैसे जिनका मान बदलता है, जैसे यक्स क्या है, चर है, वाई भी आपका चर है, चौदह और चार क्या है, अचर है। मैंने आपको चर अचर अच्छे से समझाया था। यहाँ पर जब चर आपके क्या होते हैं, समान होते हैं, तो काफी इजी होता है। जैसे इस टाइप के सवाल है, अगर यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस, चर यहाँ पर देखिए वाई है, यहाँ पर भी वाई है, यानी ये दोनों चर क्या है, समान है। तो यहाँ पर कब और इजी हो जाता है, जब यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस रहता है। जब भी ऐसा सवाल आएगा तो आप फटाक से इस तरह से बटे का चिन्ह बनाइएगा। अब आपको माइनस के नीचे प्लस और प्लस के नीचे माइनस लगाने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये प्लस है ये माइनस है, तो ये आराम से कट जाएगा। यक्स और यक्स जोड़ोगे कितना हो जाएगा, टू यक्स हो जाएगा। इसका मान खत्म हो चुका है, बराबर चौदह और चार जोड़ लोगे तो कितना हो जाएगा आपका, अट्ठारह हो जाएगा। दो जो है यक्स के साथ गुणे में इधर आएगा भाग होगा, दो नवा कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। यक्स बराबर कितना आ चुका है, नौ आ चुका है। यक्स का मान आपने निकाल लिया है। अब आप दूसरे वाले समीकरण में रखकर आराम से y का भी मान निकाल सकते हो। जैसे x की यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, नौ लिखेंगे, माइनस वाई है तो माइनस वाई लिखो, बराबर कितना है, चार है तो चार लिखो। अब यहाँ पर माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, नौ इधर प्लस में तो इधर आएगा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे चार माइनस कितना होगा, नौ होगा। तो माइनस वाई बराबर कितना होगा, नौ, नौ में से चार घटाओगे कितना आ जाएगा, माइनस पाँच आएगा। दोनों साइड माइनस के चिन्ह है तो दोनों प्लस में हो जाएंगे। y का मान कितना आ चुका है, पाँच आ चुका है। यक्स का मान आपका नौ आया है और y का मान आपका पाँच आया है। तो देखिए कितने ही कम लाइन में आप क्या vilopan vidhi से चीज़ों को सॉल्व कर लिए, यानी समीकरण को। चलिए अगला प्रश्न कराते हैं, ये भी आपका vilopan vidhi से ही सॉल्व करना पड़ेगा। यक्स प्लस वाई बराबर फाइव है, two x minus three y बराबर चार है। अगर इसको vilopan vidhi से सॉल्व करने के लिए कहा जाएगा तो आप कैसे सॉल्व करोगे। यहाँ पर देखिए जो आपके चर हैं इनका मान बराबर नहीं है, क्योंकि ये यक्स है, ये टू एक्स है, ये वाई है आपका, ये थ्री वाई है, बराबर नहीं है। ये प्लस है ये माइनस है, तो इससे मतलब नहीं है। इससे मतलब क्या बहुत कब होता है प्लस माइनस से, ये जब इनके मान आपस में बराबर होते हैं। बातें समझ में आई? अब हमें क्या करना पड़ेगा इसको सॉल्व करने के लिए, या तो हम यक्स वाले का मान बराबर कर लें या तो वाई वाले का मान बराबर कर लें। इसमें हम क्या करेंगे, वाई वाले का मान बराबर करेंगे। बातें समझ में आई? तो हम क्या करेंगे, जब y का मान बराबर करना है तो यहाँ पर y का गुणांक क्या है, तीन है, तो तीन का गुणा हम इन सभी के साथ कर दें। और यहाँ पे y का गुणांक क्या है, कुछ भी नहीं है तो एक है, तो एक का गुणा इन सभी के साथ कर दो। तो तीन का गुणा जब आप पहले वाले समीकरण के साथ करोगे तो कितना हो जाएगा, थ्री एक्स हो जाएगा। और तीन का गुणा प्लस वाई के साथ करोगे प्लस कितना हो जाएगा, थ्री वाई हो जाएगा। और तीन का गुणा पाँच के साथ करोगे पंद्रह हो जाएगा। अब एक का गुणा दूसरे वाले समीकरण में सभी के साथ करोगे कोई परिवर्तन नहीं होगा, two x minus three y बराबर कितना, चार रहेगा। अब यहाँ पर जरा ध्यान दो, यहाँ पर जो आपका y का मान है वो बराबर है, ये भी थ्री वाई है, ये भी थ्री वाई है, ये प्लस है ये माइनस है, तो ये आराम से कट जाएगा। तीन एक्स और टू, टू एक्स जुड़ेगा तो फाइव एक्स हो जाएगा, बराबर आपका पंद्रह और चार कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। बातें समझ में आई कि नहीं?
यक्स बराबर आपका कितना आएगा, उन्नीस बटे कितना आ जाएगा, पाँच आएगा। यक्स का मान उन्नीस बटे पाँच आ चुका है, तो दूसरे वाले समीकरण में रखकर हम आराम से y का मान निकाल लेंगे। तो यहाँ पर टू इंटू कितना हो जाएगा, यक्स का मान कितना है, उन्नीस बटे कितना है, पाँच है। यहाँ पर माइनस थ्री वाई है तो माइनस थ्री वाई लिखना, बराबर कितना है, चार है। अगर इसका आप गुणा कर लोगे तो उन्नीस को उन्नीस, उन्नीस दूना कितना होता है, अड़तीस, अड़तीस बटे कितना हो जाएगा, पाँच। बातें समझ में, अड़तीस बटे पाँच माइनस यहाँ पर थ्री वाई बटे कुछ नहीं तो वन लिखो, बराबर कितना है, चार है। ये चीज़ें आपको समझ में आई। ये भिन्न का घटाव बन जाएगा। तो जब इसे सॉल्व करोगे, एक का गुणा अड़तीस में करोगे तो अड़तीस रहेगा, माइनस पाँच का गुणा तीन में करोगे कितना हो जाएगा, पंद्रह वाई हो जाएगा, बराबर पाँच एक के कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, हर बराबर हो जाएगा, पाँच एक कम पाँच, नीचे आपका बटे में पाँच हो जाएगा, बराबर कितना है, बराबर आपका कितना, चार हो जाएगा। पाँच का गुणा चार में करोगे, पाँच चौक कितना हो जाएगा आपका, बीस हो जाएगा। तो यहाँ पर आप इस तरह से बीस लिखो। तो यहाँ पर देखिए माइनस आपका पंद्रह वाई बराबर कितना हो जाएगा, अड़तीस इधर प्लस में इधर आएगा माइनस हो जाएगा, तो बीस में से आप अड़तीस घटा लो कितना आ जाएगा, यहाँ पर आठ आ जाएगा, तीन में से दो गया कितना, एक, यानी माइनस अट्ठारह आ जाएगा। Y बराबर आपका कितना आ जाएगा, दोनों साइड माइनस के चिन्ह है तो ये प्लस में हो जाएंगे, अट्ठारह बटे कितना, पंद्रह हो जाएगा। पाँच से तीन से काटेगा, तीन पचे पंद्रह, तीन छः अट्ठारह, तीन पचे पंद्रह, तीन छः अट्ठारह। Y का मान कितना निकल कर आ चुका है, छः बटे पाँच आ चुका है। यक्स का मान कितना, उन्नीस बटे पाँच आ चुका है। इस तरह से हम vilopan vidhi से इन समीकरणों को आराम से सॉल्व करते हैं। अगला टाइप का प्रश्न है, देखिए इसमें मैं आपको वो तरीका समझाऊंगा कब आपको यहाँ पर प्लस के नीचे माइनस, माइनस के नीचे प्लस लगाया जाता है। बातें समझ में आ गई कि नहीं? अब हम y का मान बराबर ना करके x का मान बराबर करेंगे तब वो ऐसा कंडीशन बन जाएगा। जैसे यहाँ पर x का मान अगर बराबर करना है तो दो का गुणा तीन के साथ कर देना, यानी पहले वाले समीकरण में कर लेना, और तीन का गुणा दूसरे वाले समीकरण के साथ कर देना। दो का गुणा पहले वाले समीकरण के साथ करोगे, दो तिहाई कितना होगा, सिक्स एक्स होगा, और दो का गुणा चार वाई के साथ करोगे, चार दूना आठ वाई हो जाएगा। दो का गुणा दस के साथ करोगे, दस दूना बीस हो जाएगा। अब तीन का गुणा दो के साथ करोगे, तीन दूना छः एक्स हो जाएगा। तीन का गुणा माइनस टू के साथ करोगे, तीन दूना छः वाई हो जाएगा, और तीन का गुणा दो के साथ करोगे, तीन दूना छः हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पर यहाँ पर x का मान बराबर है छः एक्स है, ये भी छः एक्स है, ये आठ वाई है, ये माइनस छः वाई है, तो ये, ये इसको मत बराबर करना क्योंकि हमने x को बराबर किया था पहले। अब जहाँ पर ये यहाँ पर पहले से माइनस का चिन्ह नहीं है तो हम क्या करेंगे, नीचे वाले को हमेशा ध्यान देना, यहाँ पे प्लस है तो इसके नीचे माइनस, माइनस के नीचे प्लस और प्लस के नीचे माइनस लगाओगे। ऊपर वाला प्लस था, नीचे में माइनस है, ये खत्म हो जाएगा, प्लस आठ वाई। अब नीचे वाले चिन्ह को आप वरीयता दोगे, प्लस आठ वाई और प्लस छः वाई जुड़ेगा, प्लस प्लस जुड़ता है तो आठ छः कितना हो जाएगा आपका, आठ छः कितना होता है आपका, चौदह वाई हो जाएगा। तो यहाँ पर चौदह वाई इस तरह से लिखो, बराबर कितना हो जाएगा, बीस में से आप छः घटाओगे कितना हो जाएगा, चौदह आ जाएगा। बातें समझ में आई? तो y का मान कितना आएगा, चौदह से चौदह कटेगा, y का मान एक आएगा। तो y का मान जब आप निकल चुके हो तो दूसरे वाले समीकरण में रख दोगे तो x का मान निकल आएगा। तो टू एक्स माइनस टू वाई का मान एक है तो टू इंटू अगर y का मान एक है तो यहाँ पर इंटू वन करोगे तो दो एक के दो ही रहेगा, तो यहाँ पर दो लिख लेना, बराबर कितना दो लिख लो। अब टू एक्स बराबर कितना हो जाएगा, इधर दो आएगा तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, तो दो से चार को काट देना, दो दूना चार, यक्स बराबर कितना आएगा, दो आएगा। ये आपका यक्स का मान है, ये आपका वाई का मान है। इस तरह से हम vilopan vidhi से इन समीकरणों को क्या करते हैं, सॉल्व करते हैं। यहाँ पर एक प्रश्न और है, इस प्रश्न को भी ध्यान से समझिएगा जिससे आप चीज़ों को समझ सको। यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये भी vilopan vidhi से ही सॉल्व किया जाएगा। तीन का गुणा एक्स में एक्स के साथ करोगे थ्री एक्स हो जाएगा, दो का गुणा टू वाई के साथ करोगे कितना फोर वाई हो जाएगा। यहाँ पर आपका दो तिहाई कितना हो जाएगा, बटे में छः हो जाएगा, और बराबर कितना है माइनस वन है तो माइनस वन लिखो। छः का गुणा माइनस वन के साथ करोगे तो कितना हो जाएगा, माइनस छः हो जाएगा, तो यहाँ पर आप क्या लिख लेना, माइनस छः लिख लेना। अब यहाँ पर बटे में कुछ भी नहीं तो एक लगाना, तीन का गुणा एक्स के साथ करोगे कितना होगा, थ्री एक्स होगा, एक का गुणा माइनस वाई के साथ करोगे तो माइनस वाई हो जाएगा, बराबर तीन एक कम कितना है, तीन है तो बटे में तीन रहेगा, और बराबर तीन है तो यहाँ पर तीन लिखो। तीन का गुणा तीन के साथ करोगे तीन त्रिका कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, तो यहाँ पर नौ लिख लो। यहाँ पर देखिए यक्स का मान क्या है, बराबर है, तो हम क्या करेंगे, इस तरह से बटे का चिन्ह लगा लेंगे, प्लस के नीचे माइनस, माइनस के नीचे प्लस, प्लस के नीचे माइनस, ये क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। चार वाई और प्लस वाई कितना हो जाएगा, चार एक पाँच वाई बराबर आपका कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस होगा तो यहाँ पर माइनस का ही चिन्ह रहेगा, और नौ छः कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। तो y बराबर कितना आ जाएगा, पाँच से पंद्रह को काटोगे तीन आएगा, y बराबर माइनस तीन आएगा। यही फाइनली इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो जब भी इस टाइप का प्रश्न रहेगा आप इसी तरह से सॉल्व करिएगा। अभी हमने y का मान निकालना है, x का मान आराम से निकाल लोगे। अब यहाँ पर थ्री एक्स है तो थ्री एक्स लिखो, इसके बाद आपका कितना, आप चाहे तो पहले वाले समीकरण में रख दो, चाहे दूसरे वाले समीकरण में रखकर निकाल सकते हो। ये आपका माइनस वाई था, चलिए हम पहले वाले समीकरण में रखते हैं। यहाँ पर थ्री है तो थ्री एक्स लिखो, इसके बाद प्लस फोर इंटू कितना हो जाएगा, y का मान माइनस थ्री है तो यहाँ पर आप माइनस थ्री लिख दो, बराबर कितना है माइनस छः तो माइनस छः लिख दो। अब थ्री एक्स है थ्री एक्स लिखो, चार तिहाई कितना हो जाएगा माइनस बारह हो जाएगा, बराबर माइनस छः है। थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा, माइनस बारह इधर आएगा प्लस हो जाएगा, बातें समझ में आई। तो छः माइनस छः प्लस कितना हो जाएगा, बारह आ जाएगा। तो थ्री एक्स बराबर कितना हो जाएगा, बारह में से छः घटाओगे छः आएगा, तीन से छः को काट देना, तीन दूना छः, यक्स बराबर कितना आ चुका है दो, वाई बराबर कितना आया है माइनस तीन, यक्स बराबर कितना आया है दो। इस तरह से मैंने आपको pratisthapan vidhi और vilopan vidhi से samikaran HAL karna सिखाया और काफ़ी आराम आराम से समझाया। जहाँ पर ज़्यादा तेज़ समझाना था वहाँ पर ज़्यादा तेज़ी से समझाया। आपको हर एक चीज़ें अच्छे से समझ में आई होंगी। इसी तरह से अगर आप रेगुलर क्लास करते रहोगे आपको हर एक चीज़ समझ में आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में किसी अन्य जानकारी के साथ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को जरूर लाइक करना।